पुलिस अधीक्षक शगुन गौतम के निर्देशन में पिछले 24 घंटे के अंदर कोरोना कर्फ्यू के दौरान कोविड 19 प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने वालों के विरुद्ध निम्न कार्यवाही की गई। वहीं जनपद Rampur में बिना मास्क घूम रहे व्यक्तियों से लगभग चार लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ रुपये का सामान शुल्क वसूल किया गया। बिना वाजिब कारण के घूमते पाए जाने पर तिरसठ वाहनों को सीज किया गया। कोविड 19 के नियमों का उल्लंघन करने में निन्यानवे व्यक्तियों के विरुद्ध पंद्रह मुकदमे पंजीकृत कर कार्यवाही की जा रही है। दो सौ तैंतालीस व्यक्तियों के विरुद्ध धारा एक सौ इक्यावन सीआरपीसी की कार्यवाही कर गिरफ्तार किया गया। जनपद Rampur में पुलिस द्वारा कोविड 19 के दृष्टिगत लगाए गए कोरोना कर्फ्यू का उल्लंघन करने वालों के विरुद्ध आगे भी ऐसी कड़ी कार्यवाही की जाती रहेगी। शासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार कोविड कर्फ्यू प्रभावी है। वहीं जनपद Rampur में कोरोना संक्रमण की चेन तोड़ने के लिए जिलाधिकारी रविंद्र कुमार मंदाड़ के नेतृत्व में विभिन्न स्तरों पर लगातार कार्यवाही की जा रही है ताकि संक्रमण को फैलने से रोका जा सके तथा जनजीवन को सुरक्षित बनाया जा सके। वहीं प्रशासनिक स्तर से लगातार ये अपील की जा रही है कि लोग अनावश्यक रूप से अपने घरों से बाहर बिल्कुल ना निकलें, क्योंकि कोरोना वायरस के संक्रमण की चैन तोड़ने के लिए ये बेहद महत्वपूर्ण है। प्रशासनिक स्तर से लगातार अपील जारी करने एवं एड्रेस सिस्टम सहित अन्य माध्यमों से संक्रमण से बचाव के लिए जागरूक करने के बावजूद भी लोग अपने घरों से अनावश्यक रूप से बाहर निकल रहे हैं। ऐसे लोगों के विरुद्ध शासन के निर्देशानुसार जुर्माना लगाने की भी कार्यवाही की जा रही है। अपर जिलाधिकारी वित्त एवं राजस्व प्रभारी अधिकारी आपदा रामभरत तिवारी ने बताया कि अनावश्यक रूप से घरों से बाहर निकलने वाले लोगों के विरुद्ध जनपद में उप जिलाधिकारी, पुलिस क्षेत्र अधिकारी, तहसीलदार, थाना प्रभारी और स्थानीय निकायों द्वारा उनतालीस हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया। 40 किलोग्राम मांस के साथ एक अभियुवक गिरफ्तार। वहीं जनपद Rampur में गंज पुलिस ने 40 किलोग्राम भैंसवंशीय पशु के मांस के साथ एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। पकड़ा गया आरोपी निवासी मोहल्ला बजरिया कड्डू का है, जिसकी गिरफ्तारी इसके घर से हुई है। आरोपी के कब्जे से एक कुल्हाड़ी, दो छुरी आदि मांस काटने के उपकरण बरामद हुए हैं। पुलिस ने पशु क्रूरता अधिनियम के तहत रिपोर्ट दर्ज कर ली है। कोविड 19 के संक्रमण से राहत एवं बचाव के लिए शासन द्वारा कोविड कर्फ्यू लागू कर दिया गया है। वहीं जनपद Rampur में आवश्यक खाद्य वस्तुओं की आपूर्ति बनाए रखने के लिए जिलाधिकारी रविंद्र कुमार मंदार के निर्देश पर अपर जिलाधिकारी वित्त एवं राजस्व रामभरत तिवारी ने राजेश कुमार अग्रहरि अभिहित अधिकारी खाद्य सुरक्षा को नोडल अधिकारी तथा आनंद कुमार देव मुख्य खाद्य सुरक्षा अधिकारी को सहायक नोडल अधिकारी नामित किया है। नोडल अधिकारी आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति एवं उपलब्धता के लिए जनपद स्तर पर एक कंट्रोल रूम स्थापित करेंगे, जिसमें पालीवार आठ आठ घंटे की ड्यूटी लगाएंगे। नोडल अधिकारी इस कंट्रोल रूम के माध्यम से प्राप्त शिकायतों का समयबद्ध निस्तारण कराएंगे। थोक एवं फुटकर व्यापार के प्रतिनिधियों से समन्वय कराकर आवश्यक खाद्यान्न जैसे गेहूं, चावल, आटा, दाल, तेल आदि का थोक मूल्य और फुटकर मूल्य का भी निर्धारण कराएंगे तथा नगर मजिस्ट्रेट और तहसीलदारों के उप जिलाधिकारी से समन्वय स्थापित करते हुए खाद्यान्न की आपूर्ति निर्धारित रेट पर करवाना सुनिश्चित कराएँगे। यदि किसी थोक व्यापारी या फुटकर व्यापारी के द्वारा खाद्य सामग्री को निर्धारित मूल्य से अधिक मूल्य पर विक्रय किया जाता है अथवा आपूर्ति के संबंध में खाद्यान्न को जानबूझकर बाजार में कमी उत्पन्न करने का प्रयास किया जाता है तो उसके विरुद्ध राष्ट्रीय आपदा अधिनियम के तहत कार्रवाई कराई जाएगी। जिलाधिकारी रविंद्र कुमार मंदार ने टीम नौ के अंतर्गत अधिकारियों के साथ वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि जनपद Rampur में मूलभूत घरेलू वस्तुओं के दामों की ओवर रेटिंग नहीं होनी चाहिए। इसके लिए सभी उप जिला अधिकारी नियमित रूप से निर्धारित दरों का सत्यापन कराते रहें। ओवर रेटिंग किसी भी दशा में बर्दाश्त नहीं की जाएगी, इसीलिए ओवर रेटिंग करने वालों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई सुनिश्चित कराएँ। पाँच मई से नौ मई तक जनपद के ग्रामीण क्षेत्रों में चलाए गए दस्तक अभियान के अंतर्गत ऐसे चिन्हित मरीज जिनमें कोरोना के संक्रमण वाले लक्षण पाए गए थे तथा उन्हें मेडिकल किट उपलब्ध कराई गई थी, ऐसे लोगों में से मेडिकल किट की उपलब्धता सुनिश्चित होने के संबंध में एसीएमओ के माध्यम से रैंडम तरीके से सत्यापन भी कराया जाएगा। जिलाधिकारी ने कहा कि तेरह मई से शहर में भी दस्तक अभियान चलेगा। इसके लिए मुख्य चिकित्सा अधिकारी सभी जरूरी तैयारियाँ पूर्ण कराना सुनिश्चित करें। नगर मजिस्ट्रेट को उन्होंने ऑक्सीजन सिलेंडर की उपलब्धता बनाए रखने तथा स्टॉक की नियमित मॉनिटरिंग करने के संबंध में भी निर्देशित किया। उन्होंने प्रशासनिक एवं स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को निर्देशित किया कि कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए जरूरी संसाधनों की किसी भी दशा में कमी नहीं होनी चाहिए। इसके लिए नोडल अधिकारी के रूप में तैनात अधिकारी नियमित रूप से मॉनिटरिंग करते रहें।